Money view from the top के इस episode में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी डेली हंट व्यूअर्स को आज मैं एक दिग्गज से मिलवाता हूं, Nimesh Shah, जो तीन डेकेड, तीस साल से बैंकिंग और फाइनेंशियल इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं और आज उन्होंने हमें समय दिया है आपसे बातचीत करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद Nimesh. Nimesh managing director हैं और सीईओ हैं ICICI Prudential mutual fund के, जो देश की सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड हाउसेज में उनकी गिनती है और उससे ज्यादा निमेश और उनकी टीम के कई स्कीम्स जो हैं इस फंड हाउस के, उसने बहुत वेल्थ क्रिएट की है, पैसे बनाए हैं निवेशकों के लिए बीस पच्चीस सालों के दौरान।
Thank you,
तो बहुत बहुत बधाई आपको निमेश, आपने किया है निवेशकों के लिए और नई नई स्कीम्स भी आप लॉन्च करते जा रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको बधाई हो।
thank you.
डेली हंट के व्यूअर्स जानना चाहेंगे आपसे सबसे पहले कि क्योंकि आपकी टीम एक बहुत ही बढ़िया टीम है जब स्टॉक मार्केट की बात आती है, तो आज का जो माहौल है स्टॉक मार्केट का, इसको आपकी टीम और आप किस तरह से देख रहे हैं?
सी, मार्केट्स बहुत इंटरेस्टिंग फेस में है, राइट? एक्चुअली वो कंटेक्स्ट में पूरी दुनिया में क्या हो रहा है उसके साथ कनेक्ट uh, करना जरूरी है। India एक्चुअली बढ़िया कर रहा है, right? As far as India is concern, हमारा मार्केट उतना एक्सपेंसिव नहीं दिख रहा है। अगर आज हम सिक्सटी थाउजेंड भी गिन ले मार्केट को, तो हमारा मार्केट उतना एक्सपेंसिव नहीं है। अगर एवरेज पास का आ, मैं पी रेशियो के टर्म्स में अगर बात करूं, अगर पास्ट में फॉरवर्ड पी सत्रह का है तो अपना उन्नीस का है, तो उतना ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है market. So as far as India is concern, दूसरी एक अच्छी बात India की ये है कि India business cycle-wise एकदम नीचे है। अगर हम बोलते हैं कि जो ऊपर जाता है वो नीचे जाता है, जो नीचे रहता है वो फिर ऊपर आता है, उस फेज में हमारे बिजनेसेस बहुत नीचे पे है आज, राइट? इससे यहाँ से वो ऊपर ही जा सकते हैं, राइट? तो business cycle-wise we are at the bottom of the cycle. From here the business cycle can beautifully come up and we are seeing a lot of signs of the that happening. Industry after industry, जब मैं आजकल कॉर्पोरेट से बात करता हूं, whether it is in manufacturing, whether it is in financial services, sector after sector जब हम लोगों से बात करते हैं, उनकी उम्मीद अच्छी है, उनके प्रोजेक्शंस अच्छे हैं, उनके एक्सपेक्टेशंस अच्छे हैं आगे जाके। तो हमारा कंट्री में कोई इश्यू नहीं है। Our country is expected to do well and will talk about more coming going forward. But issue कहां से आ रहा है?
राइट? इशू कहाँ से आ रहा है? इशू पूरे दुनिया में है। पूरे दुनिया में कोविड के टाइम्स लोगों ने बहुत पैसे प्रिंट किए थे। अगर अमेरिका की बात करें, जिसका इम्पैक्ट India पे हमेशा होता है, सो uh, अमेरिका में इतने सारे पैसे प्रिंट हुए, 2008 से वो लोग पैसे प्रिंट कर रहे हैं। तो अभी पूरी दुनिया में जहां पे इन्फ्लेशन कभी दिख ही नहीं रहा था, तभी सब जगह पे अराउंड 8% इन्फ्लेशन हो गया है। तो वो लोग के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है दुनिया में। तो दुनिया में क्योंकि ये समस्या है, वो लोग इंटरेस्ट रेट्स ऊपर कर रहे हैं। जब वो लोग इंटरेस्ट रेट्स ऊपर करेंगे तभी equity से पैसा निकाल के थोड़ा पैसा डेट की तरफ जाता है। जब इंटरेस्ट रेट्स ऊपर जाते हैं, उसका क्या सो प्रॉब्लम India में नहीं है, प्रॉब्लम दुनिया में क्या होएगा और उसका असर India पे क्या होएगा over a period of time, वो देखना होगा। सो uh, हम म्यूचुअल फंड मैनेजर्स एक बहुत अच्छी बात करते रहते हैं कि India for long term is okay, right? There is nothing which can stop India. India has handled its macro economics much better than the rest of the world. हमारी देश की जो आर्थिक नीतियां है, जो हमने की है, वो बहुत अच्छे से मैनेज की। हमने उतना ज्यादा एक्सेसेस नहीं किए हैं, क्योंकि हमने ज्यादा एक्सेसेस नहीं किए हैं तो हमारे में प्रॉब्लम भी कोई नहीं है।
हम्म
आज आज कॉर्पोरेट सेक्टर India का अच्छा कर रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर अच्छा कर रहा है, इंडिविजुअल्स भी उतने लिवरेज नहीं है, तो किसी ने ज्यादा बोरो करके कोई मजे नहीं कर रहा है। तो ना तो इंडिविजुअल कर रहा है, ना तो गवर्नमेंट कर रहा है, ना तो कॉर्पोरेट्स कर रहे हैं, किसी का लिवरेज नहीं है। तो सारा सिस्टम अपना हेल्दी है, अपनी डिमांड बढ़ रही है। तो India as a country will do well going forward, but there are various issues in the world. मुझे ये नहीं पता, जो किसी को नहीं पता है India में, किसी को नहीं पता है कि कब यूक्रेन रशिया का वॉर खत्म होएगा और कब ऑयल का दाम नीचे होएगा, राइट? ऑयल का दाम नीचे अगर हो, कल अगर वॉर खत्म हो गया और ऑयल का दाम नीचे आने लगा, तो then there can be a huge spurt in the market also, but nobody knows that, right? China एक अलग फैक्टर है, राइट? चाइना में अगर एक स्टील ले ले हम, तो चाइना दुनिया का 50% स्टील कंज्यूम करता था और 50% प्रोड्यूस भी करता था, राइट?
हम्म
अभी शायद उसका कंजम्पशन नहीं होगा, राइट? तो उसका प्रोडक्शन का क्या होगा वो भी हमको पता नहीं है कि स्टील वो कंज्यूम तो नहीं करेगा, वो पक्का है। तो वो अपना एनवायरनमेंट खराब करेगा उतना ज्यादा प्रोड्यूस करके और एक्सपोर्ट करके। लास्ट तीस साल से आए चाइना ये करता आया है, पर अभी ये लगता है कि उत्तर पॉल्यूशन का इतना इश्यू हो गया, शायद वो नहीं करेगा। तो there is China, there is America and there is this Ukraine Russia, right? So there are issues in the world which can affect India in the short term and which can affect India in the short term. Long term में India ठीक लग रहा है क्योंकि उतना ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है पीई रेशो के हिसाब से।
हम्म। निमेश, जब आपने और मैंने अपना करियर शुरू किया तो सौ पॉइंट भी अगर सेंसेक्स में गिरावट या बढ़ोतरी होती थी तो लोग चौंक जाते थे कि क्या हो गया, you know.
हम्म,
और क्योंकि तब सेंसेक्स का लेवल कम था, परसेंटेज टर्म में उतना ज्यादा नहीं था, तो सौ पॉइंट भी बहुत लगते थे।
करेक्ट, करेक्ट।
लेकिन आज जब हमारा सेंसेक्स लगभग, जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं इंटरव्यू, साठ हजार के करीब है, तो लोग देखते हैं कि हजार पॉइंट बढ़ गया एक दिन, हजार पॉइंट गिर गया एक दिन। हालांकि परसेंटेज टर्म में वो शायद आधा परसेंट, एक परसेंट हो, लेकिन लोगों को डर लगता है। लेकिन जब हमने आ, हमारी करियर शुरू किए तब एसआईपी नहीं था, अब एसआईपी बहुत पॉपुलर हो गया है।
हम्म,
तो जरा इस पे आप बताइए कि जो Volatility का दौर है, और शायद अब ऐसी स्थिति है कि Volatility तो हमारा साथी ही बन गया है, क्योंकि ये Volatility जैसे अभी आपने विस्तार में समझाया कि कई ग्लोबल फैक्टर्स के कारण होता है और ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, लेकिन निवेशक डर जाते हैं Volatility देख के। तो उनको आप क्या एडवाइस देंगे कि कोई अगर एक निवेशक है जो शुरुआत करना चाहता है, और डेली हंट के काफी व्यूअर यंग लोग हैं जो शुरू करना चाहते हैं अपने इन्वेस्टिंग की जर्नी को, उनको आप क्या, आपको, आपकी क्या राय रहेगी?
कॉमन मैन Volatility से डर जाता है अगर वो सही है, पर हम फंड मैनेजर्स तो Volatility से खुश भी होते हैं क्योंकि बाइंग अपॉर्चुनिटी भी अच्छी मिल जाती है। So we wait for volatility and volatility अच्छी है। एक बड़ी कंपनी की एड आती थी, डाग अच्छे हैं, तो हमने भी 10 साल पहले, विवेक मैं आपसे लास्ट 15 साल से बात कर रहा हूँ, और 10 साल पहले मैंने आपको जो बोला था वो मैं आज वापस वही दोहराने वाला हूँ, कुछ नया नहीं बोलने वाला। तो volatility in itself is not bad, volatility is an opportunity to make money. हाँ, जितना Volatility ज्यादा होता है उतना पैसे बनाने की गुंजाइश होती है, right, for a smart person. So हमने क्या किया है, 10 साल पहले जब मैं विवेक से बात कर रहा था तभी मैंने एक प्रोडक्ट निकाला था ICICI Prudential Balance Advantage Fund. वो क्या करता है, मार्केट आज मुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है, मार्केट नीचे गया तो वो जाके खरीद लेता है, मार्केट ऊपर गया तो वो जाके बेच देता है, राइट। कंटिन्यूअस ले बेच करता है। और म्यूचुअल फंड में आप जानते हो म्यूचुअल फंड को टैक्स नहीं लगता है, तो उसमें जो मुनाफा होता है वो भी टैक्स फ्री होता है। So at any point of time last दस साल का हम ट्रैक रिकॉर्ड है, जब से मैं विवेक से बात कर रहा हूं ये प्रोडक्ट के बारे में, तो 10 साल में ये प्रोडक्ट ने तकरीबन मार्केट ने 14% रिटर्न दिया है और ये प्रोडक्ट ने 13.1% रिटर्न दिया है, जबकि हमने केवल 53% equity में लगाया है। सो ये तीनों फैक्टर इंपॉर्टेंट है। हमने केवल 53% रिस्क दिया आपको और हमने 95% रिटर्न बना के दिया निफ्टी का। सो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न बोलते हैं। आपके यंग इन्वेस्टर्स है, उनको हमेशा समझना चाहिए कि मार्केट में डालने में पैसा रिस्क भी है। तो risk adjusted return wise this balance advantage fund is the perfect recipe how to manage volatility and how to make money out of volatility. Volatility will not go specially because it is flow based. अगर इंटरेस्ट रेट्स बहुत बढ़ गए यूएस में और उससे Indian मार्केट करेक्ट होता है, is it not an opportunity to buy? पर आपके कस्टमर्स और जो कॉमन मैन इन्वेस्टर होता है वो जब मार्केट मार्केट नीचे जाता है तब साइकोलॉजिकली बाय नहीं कर सकता है। See ultimately investment is managing your, जो क्रिकेट में हम बोलते हैं ना टेम्परामेंट इंपॉर्टेंट है, इन्वेस्टमेंट में भी टेम्परामेंट बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
एनालिसिस सबको आता है, आज कोई भी साइट पे चले जाओ आपको बहुत सारा एनालिसिस मिल जाएगा, पर ज्यादा एनालिसिस करके कभी-कभी पैरालिसिस भी हो जाता है। So analysis in itself is you need the temperament to buy when the chips are down, when सारा कुछ नेगेटिव दिखे। आप में से कितने लोग थे जिन्होंने अप्रैल 2020 में इन्वेस्ट किया था, जब कोरोना के लिए पूरा मार्केट नीचे चला गया था? This market which is at 60,000 today was less than 30,000. How many of us went and bought? In the same, it is the same India. India में उतना चेंज नहीं हुआ है। हम एज अ कंट्री हम 14 दिन बंद हो गए थे और 14 दिन बंद हो गए थे तो हमारे मार्केट 30,000 के नीचे चला गया था। So volatility will continue because flows are volatile. See, earning ultimately जितना हम 10 साल का देख ले, 20 साल का देख, जितना अर्निंग पर शेयर ऊपर जाएगा ना, उतना मार्केट ऊपर जाएगा और कुछ नहीं होता है। लंबे टाइम में 10 साल का फेज दे हम तो जितना कंपनीज का अर्निंग पर शेयर ऊपर जाएगा उतने उसके शेयर के दाम। ये लॉन्ग टर्म 10 साल का जब मैं बात करता हूं, 5 साल का मैं जब बात करता हूं, तो it will always follow the earning per share. But in the short term based on flows, America में क्या हो रहा है, रशिया में क्या हो रहा है, चाइना में क्या हो रहा है, उसके बेस पे मार्केट में फ्लोज आएंगे और जाएंगे। जब फ्लोज कंट्री के बाहर जाएंगे तब मार्केट करेक्ट होएगा। To a certain extent I think Indian investor has matured a lot. जब भी मार्केट नीचे जाता है तभी हमारे पास इनफ्लो आने लगते हैं। देखिए क्या हुआ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक रिवोल्यूशन हुआ है India में लास्ट 2 साल में। अगर आप एक साल पहले विवेक मेरा इंटरव्यू लेते थे और मुझे पूछते थे कि अगर हर महीना एफआईआई 5 बिलियन डॉलर बेचता है, 40,000 करोड़ का माल एफआईआई ने हर महीने बेचा है, उसके बाद भी हमारा मार्केट 62,000 से केवल फिफ्टी, 52,000 तक पहुंचा, राइट? केवल, केवल पंद्रह, फिफ्टीन परसेंट मार्केट गिरा because of what happened. Foreigners ने इतने पैसे निकाले और मार्केट केवल फिफ्टी, वन फाइव, फिफ्टीन परसेंट गिरा है। ये सेम चीज 2008 में हुई थी और मार्केट आधा हो गया था, राइट? क्यों ये आधा नहीं हुआ ये टाइम? इतने सारे पैसे निकले। मेरी, अगर आप मुझे 10 साल, अरे, 10 महीने पहले पूछते थे, मैं बोलता था अगर इतने पैसे निकलेंगे तो मार्केट आधा हो जाएगा, पर ऐसा हुआ नहीं क्योंकि Indian इन्वेस्टर इतना आया। जब मार्केट 60 से 57 हुआ ना तो बहुत सारे Indian इन्वेस्टर आए, फिर 55 हुआ तो भी इंडियंस खरीदते गए, 52 हुआ इंडियंस खरीदते गए, फिर बाउंस बैक हुआ, फिर फॉरेनर वापस आ गया, तो दोनों मार्केट में थे और मार्केट वापस 60,000 पे पहुंच गया। So there is lot of resilience and Indian money coming in as the market corrects. So that's a beautiful balance that we have kept between foreigners and Indians now. And to a great extent, जो mutual fund which was only 1% of the market, एक, एक बैलेंसिंग फैक्टर म्यूचुअल फंड भी रहा है, अभी म्यूचुअल फंड 8% ऑफ द मार्केट है। मार्केट में जो फ्लोटिंग स्टॉक है उसका 1.5% तो हम है, right? So, uh, mutual funds have become a balancing factor. Uh, EPFO भी पैसा डाल रहा है, तो जब भी मार्केट करेक्ट हो रहा है, there is, there are some people who are ready to buy in. और बैलेंस एडवांटेज फंड की तो फितरत ही वो रहती है कि मार्केट करेक्ट होता है, जैसे ही मार्केट थोड़ा गिरता है हम खरीदने जाते हैं।
हम्म।
तो ये mutual funds is balancing the market. So this is what, so market will remain volatile. I believe next 5 years market will be much more volatile than what it was last 5 years back, because it is flow based. पर अल्टीमेटली मार्केट अर्निंग पर शेयर फॉलो करेगा अगर आपको नॉलेज है कि कौन से शेयर अच्छे कर रहे हैं और 3 साल के बाद, 5 साल के बाद कौन सी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। अगर आप ये एनविसेज कर सकते हैं तो आपका पैसा बन सकता है मार्केट में for direct investors. Otherwise mutual funds are paid to do that. हमको, अ, हमारी तनख्वाह इसलिए मिलती है क्योंकि हमको एनविसेज करना है किस कंपनी का अर्निंग पर शेयर। फ्लोज के बारे में तो जितना आपको पता है उतना ही मुझे पता है, किसी को नया कुछ नहीं पता है कि फ्लोज आएँगे या नहीं आएँगे। अगर वो ये डिस्कशन करना भी मुझे लगता है वेस्ट ऑफ टाइम है, क्योंकि 3 महीने पहले विवेक को किसी दिग्गज ने बताया नहीं था कि फ्लोज आ जाएँगे वापस, राइट?
हम्म।
कोई नहीं बता सकता है वो कि फ्लोज कब आएँगे कब नहीं आएँगे। It's an expectation. So ultimately earning per share will, in fact this outflows gives us a very good opportunity to buy. तो अगर नेक्स्ट एक, मुझे लगता है नेक्स्ट 3 से 6 महीने में अगर कुछ होता है इंटरनेशनली जिसके लिए India से आउटफ्लोज होते हैं और India मार्केट थोड़ा करेक्ट होता है, it might be a great opportunity to buy.
हम्म। Nimesh, SIP की आपने बात की कि जिस तरह से उसने बैलेंस किया हमारे बाजार को, और आज हम लगभग तेरह हजार करोड़ प्रति मंथ की एसआईपी की हमारी बुक हो गई है। और अगर हम देखें, और आप बैंकिंग से भी जुड़े रहे हैं अपने अर्ली पार्ट करियर में, और आज मेरे ख्याल से 120 लाख करोड़ बैंक के पास पड़े हैं, हाउस होल्ड सेविंग्स जो है लोगों 170 लाख करोड़, सोचिए।
170 लाख करोड़। हम्म।
तो 170 लाख करोड़ जो पड़े हैं लोगों ने रखे हुए हैं बैंक के एफडी में या सेविंग अकाउंट में, जो इन्फ्लेशन को तो मात दे ही नहीं पाते वो पैसे, क्योंकि उन पे टैक्स भी लगता है और रिटर्न भी कम है। तो आपका क्या अंदाजा है निमेश, और मैं कोई अगले एक दो महीने की बात नहीं कर रहा, अगर अगले दो साल से पांच साल की बात करें, दस साल की बात करें, ये एसआईपी की जो बुक आप कहाँ देखते हैं इसको कि मतलब जो आज हम देख रहे हैं कि छोटे शहरों में भी लोग, यंग लोग निवेश करने की कोशिश कर रहे हैं, सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, और जो मेट्रोज में जो एक्सपीरियंस है वो बहुत डिफरेंट है छोटे शहरों से, वहाँ पे लोग अब एस्पिरेशनल हो गए हैं। तो क्या आप ये जो यू नो पुरानी जनरेशनल एक चीज है कि पैसे बैंक में डाल दीजिए, इसको बदलते हुए आप देख रहे हैं?
Uh, आज से यू हैव, आपने मेरा फेवरेट पॉइंट uh, लिया है। Uh, 170 लाख करोड़ Indian जनता ने बैंक्स को दिया है, 170 लाख करोड़। अगर आप Mutual Funds के डेट प्रोडक्ट्स देखें और equity प्रोडक्ट्स देखें, uh, उन्होंने return, while we do not guarantee anything, हाँ, Mutual Funds कुछ गारंटी नहीं करते। Mutual Funds क्या बोलते हैं, आप अपना पैसा मुझे दीजिए, मैं मार्केट में इन्वेस्ट करता हूं, जो रिटर्न आया वो आपका, अगर फायदा हुआ तो आपका, जरा नुकसान हुआ तो भी आपका। पर जैसा मैंने बोला, लास्ट 10 साल में निफ्टी ने 14% रिटर्न दिया है। निफ्टी यानी अपना बेंचमार्क इंडेक्स है, उसने 14% रिटर्न दिया है। Mutual Funds का धर्म है कि वो निफ्टी से कुछ आपको ज्यादा कमा के दे, इसलिए आप मुझे फीस देते हैं, नहीं तो आपको मुझे फीस देने की भी जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ईटीएफ खरीद सकते हैं। सो मेरा मानना है this 170 lakh crore of bank deposits is the main place from where money will come into mutual funds. As a country evolves, as a country becomes economically more smarter, right? As a, as we cross $2,000 per capita, the depositor will become an investor over a period of time, right? Uh, the depo- आज का depositor कल का investor होगा, right? That is one thing. Uh, और ये हर हर देश में हुआ है, especially when you cross $2,000 per capita, तो depositor gets converted into investor. Last 10 साल में भी ये हुआ है। 10 साल पहले mutual funds were 10% of the banking deposits. Today mutual funds are 22.5% of banking deposits. So अभी तो म्यूचुअल फंड का दौर शुरू हुआ है ये कंट्री में। अगर मैं कोई भी, मैं एकदम बेसिक, मैं ज्यादा है ना, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड एनालिसिस नहीं करता हूं, मैं सिंपल करता हूं। ये 170 लाख करोड़ जो बैंक डिपॉजिट्स है वो 10% से ग्रो हो रही है ये कंट्री में, राइट? तो आज से 8 साल में 2030 का सिनेरियो बोल रहा हूं। सो अगर ये 10% पे ग्रो होगी, 10 साल पहले ये mutual fund industry was 10% of the banking industry, today it is 22.5%. By 2030 will be at least be 30% of the banking industry. So by that standard also mutual fund should be 3 times of what they are today, right? In 8 years. So जो म्यूचुअल फंड ने 23 साल में किया है ना, म्यूचुअल फंड को 24 साल लगे हैं यहां पहुंचने के लिए, और जो हमने 24 साल में किया है वो नेक्स्ट 8 साल में होगा, उससे डबल नेक्स्ट 8 साल में होगा। अगर हमने आज तक 40 लाख करोड़ किए हैं, नेक्स्ट 8 साल में 80 लाख करोड़ आएंगे Mutual Funds.
right? So we are we are equipped to manage that kind of money. और ये होगा, it's a question of time, क्योंकि uh, हमारा हर प्रोडक्ट कस्टमर फ्रेंडली है। I think Security and Exchange Board of India, हम रेगुलेटेड है बाय सेबी। सेबी ने एक बहुत अच्छा काम किया है, ये प्रोडक्ट है ना कस्टमर के लिए प्योर बना दिया। आई रिमेम्बर विवेक मुझे आज से दस साल पहले भी बोल रहे थे कि ये प्रोडक्ट उनको करने में और इस पे शो करने में क्यों उनको अच्छा लगता है, क्योंकि वो कस्टमर का कुछ भला कर रहा है ये प्रोडक्ट के बारे में बात करके। तो I think media has helped this product a lot because media has also understood this is this product is working for the final investor, right? उसको ट्रांसपेरेंसी मिलती है और उसको जो उसको आ, जो वो इन्वेस्ट करता है उससे हम हमारा एक्सपेंस काट देते हैं, जो ट्रांसपेरेंटली हम बता देते हैं कि हमारा 1.6 होगा या 1.8 होगा या 1.9 होगा, वो उसको बता देते हैं और वो कट करके बाकी जो भी होता है इन्वेस्टर का होता है। तो it's a very transparent and good product. It will increase in size and it will help a common man. मुझे क्यों अच्छा लगता है? मुझे मेरा काम बहुत अच्छा लगता है। मुझे मेरा काम क्यों बहुत अच्छा लगता है? क्योंकि मैं दो जरूरतें देश की खत्म करता हूँ। देश को चाहिए कि रिस्क वाला कैपिटल फॉर्म हो, तो we help capital formation which goes into risky assets like equity. और दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं कॉमन मैन को इन्फ्लेशन बीट करने में हेल्प करता हूँ। जो आदमी को, अगर आपको समझ है कि कौन सी कंपनी तीन साल के बाद अच्छा काम करेगी और उसका मुनाफा दुगना हो जाएगा, अगर आपको ये समझ है तो आप बेशक खुद इन्वेस्ट कीजिए। पर आपको अगर ये एनालिसिस नहीं है और आपको पता नहीं है और आप भी किसी के ऊपर डिपेंडेंट कर रहे हैं, तो उससे बेहतर है कि आप एक म्यूचुअल फंड को दे दीजिए, क्योंकि उनके पास एक्सपर्ट्स हैं जिनका काम खाली मार्केट ट्रैक करना है, जिनका काम खाली कंपनीज ट्रैक करना है और वो, वो पता करना है कि कौन सी कंपनी का मुनाफा तीन साल में बढ़ेगा। सो, अगर it depends on your expertise, if you think that you want to spend your time trying to research companies, you should do that. और आजकल लोग बहुत कर रहे हैं, जो हम देख रहे हैं, हम कभी-कभी बोलते हैं सब वेबसाइट पे जाके या सब एप्स खोल के खेलो India खेलो चल रहा है, राइट? सब लोग, ये मार्केट तो सबका है और सब पैसे बनाते हैं मार्केट में, ऐसा बोला जा रहा है, राइट? पर मेरे को नहीं लगता ऐसा होता है, क्योंकि अगर आप एक बहुत ही जीरोधा करके एक एंटिटी है, नितिन कामत के आप ट्वीट्स देखो तो उसमें वो हमेशा बोलते हैं कि ट्रेडिंग में कोई जीता नहीं है, उसके खुद का डेटा ही बोल रहा है। वो हमेशा समझाते रहते हैं कि ट्रेडर्स पैसा नहीं बनाते हैं, निवेशक ही पैसा बनाते हैं। तो आपको एक समझ होनी चाहिए, इन्वेस्ट करने के पहले ये समझ होनी चाहिए कि ये कंपनी का तीन साल के बाद मुनाफा क्या होगा। अगर वो समझ है आप डायरेक्ट इन्वेस्ट कीजिए। बहुत सारे लोग डीमैट अकाउंट खोल रहे हैं, India में दस करोड़ डीमैट अकाउंट खोल गए। So the consciousness, why I am saying that mutual funds will become 30% of the banking industry, because the consciousness amongst the young is increasing very fast.
आज मेरा इन्वेस्टर है ना, जो ऑनलाइन मेरे इन्वेस्टर्स आ रहे हैं वो 24-25 साल के होंगे, उनके पहला, उनका पहला सैलरी भी म्यूचुअल फंड में जाता है, right? So I am very happy that the common, the young person of India wants to beat inflation from day one rather than putting in products which do not beat inflation. हमारा कोई गारंटी नहीं है, जो मार्केट्स करेगा उस हिसाब से ही हम करेंगे। मार्केट्स ऊपर जाएंगे तो हम मार्केट से ज्यादा ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, अगर मार्केट्स नीचे जाते हैं हम कोशिश करते हैं हम जितना मार्केट गिरता है इतना हम ना गिरे, वो हमारी कोशिश होती है, right? So that is what you pay us the commission for, and that is the business. And till now mutual funds in this country have done a good job for the common man.
एक आखिरी सवाल Nimesh, आज के दौर में देख रहे हैं कि काफी न्यू फंड ऑफर्स आ रहे हैं, एनएफओज जिनको कहते हैं, और हर म्यूचुअल फंड हाउस लॉन्च कर रहा है, आप भी कर रहे हैं, आपने भी किए हैं। लेकिन एक अगेन एक निवेशक के लिए, खासकर कोई नया निवेशक हो, उसको एक न्यू फंड ऑफर को किस तरह देखना चाहिए? कई बार तो ऐसा है कि कोई नई म्यूचुअल फंड कंपनी ही लॉन्च हुई है तो उनको तो अपने लॉन्च करने ही पड़ेंगे स्कीम्स, क्योंकि मुझे याद है जब भी हमने बातचीत की है, जैसे आपने कहा पंद्रह से ज़्यादा सालों से हम बात कर रहे हैं, तो हमेशा एक चीज़ आती है कि जब भी आप निवेश करें ट्रैक रिकॉर्ड देखें, ये कहा जाता है किसी स्कीम का या फंड हाउस का। तो अब जब ये एनएफओज आ रहे हैं इतने, तो निवेशक को उन पर क्या राय बनानी चाहिए, किस स्थिति में एनएफओ में इन्वेस्ट करना चाहिए?
See NFO there is a track. पहले तो ये सबसे एक चैलेंज क्या है अगर एक म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर के लिए कि वो किस तरह से इन्वेस्ट करे, कि क्या फैक्टर्स देख के वो इन्वेस्ट करे कोई स्कीम में। तो क्या दे, लोग ज्यादा करके देखते हैं पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं। बस past track record is only an indicator कि ये कंपनी सही है कि नहीं है। पर इनफैक्ट पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड देख के, केवल पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड देख के इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड कब होगा, जब मार्केट महंगा होगा तभी पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा होगा, राइट?
हम्म,
व्हेन मार्केट सपोज आज सिक्सटी थाउजेंड है और कल सिक्सटी फाइव थाउजेंड हो गया तो सब स्कीम के पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड अच्छे हो जाएंगे, right? But that is not necessary. You might be entering, so you have to worry about the market levels at which you are entering. That is why we say either invest in balance advantage fund if you are investing one time, or you do SIP. SIP में क्या है, सब एवरेज आउट हो जाता है कि आप एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल का एसआईपी करें तो सब कुछ एवरेज आउट हो जाता है।
हम्म।
सो, एनएफओ हम काफी लेके आए हैं। मेरे पास आज बहुत बड़ा प्रोडक्ट सूट है क्योंकि मैं सारे एनएफओज लेके आया था राइट टाइम पर। हमारा एक बहुत बढ़िया ट्रैक रिकॉर्ड है और आदिल आपको ये ट्रैक रिकॉर्ड दिखा सकता है कि जब भी हमने एनएफओ लॉन्च किए हैं उसके बाद वो एनएफओ का क्या हुआ है। मैंने 2000, मेरा तो अभी 20 साल का ट्रैक रिकॉर्ड है एनएफओ लॉन्च करते हुए, राइट? तो जब भी हमने एनएफओ लॉन्च किया है, हम वी हैव डन एनएफओस। लोग सोचते हैं ये सेल्स स्ट्रेटेजी है, पर ये मेरी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी था कि मैंने अलग-अलग बकेट बना दिए हैं मेरे वहां।
और एनएफओ लेके आते हैं। एनएफओ जब भी महंगा मार्केट है तभी भी हम एनएफओ लेके आए थे। क्यों? लास्ट ईयर हम एक फ्लेक्सी कैप एनएफओ लेके आए थे जिसने दस हजार करोड़ कलेक्ट कर लिया था, राइट?
बहुत बढ़िया।
पर वो एनएफओ में भी कस्टमर का साठ हजार के एनएफओ बहुत महंगे लेवल पे वो आया था वो एनएफओ। पर हमने क्या किया था, वो पैसा बहुत कंजर्वेटिवली मैनेज किए थे, बिकॉज एनएफओ में हम सारा पैसा एक टाइम नहीं डाल देते। तो आप मेरा एग्जिस्टिंग फंड भी खरीद सकते हैं, मेरा एनएफओ भी खरीद सकते हैं। एग्जिस्टिंग फंड में अगर आप लोगे सौ रुपया आप मुझे दोगे तो सौ रुपया में इन कल आपका मार्केट में निवेश हो जाएगा। जब एनएफओ में आप पैसे देते हो, हम जनरली छह से नौ महीने लेते हैं टू बी फुल्ली इन्वेस्टेड, हम स्टैगर कर लेते हैं investment. So we have manage at ICICI Prudential, we have manage our NFOs very conservatively. NFOs are always managed conservatively, and till date every NFO of mine has given a good customer experience, whether it is pharma NFO, जो लास्ट तीन चार पांच साल में business cycle NFO, flexi cap NFO, pharma NFO, जो भी हमने लॉन्च किया है, customer has had a good experience, right? So it is very important which company NFO has come और वो कंपनी का ओवरऑल ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, किस टाइप ऑफ, जब ये सारे प्रोग्राम जब करते हैं आपको मेरे पे जजमेंट लेना पड़ेगा, बिकॉज पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड पे देख के केवल in past track record is only an indicator. अगर मेरी कंपनी का पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड ठीक है तो आप मेरे साथ इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर ये जरूरी नहीं है कि जिसका जो स्कीम का सबसे ज्यादा रिटर्न आया है उसमें ही आप इन्वेस्ट कीजिए। जो क्योंकि जो अगले जो लास्ट पांच साल में चला है और जो अगले पांच साल में चलेगा वो दो अलग चीज है, right?
हम्म।
It is not necessary what has done well in the past will do well in future.
hmm.
These are completely two different topics. So past performance is only to be used as an indicator. ICICI Prudential has come out with NFOs, and I can say on the platform today that there is not a single NFO which has not worked in the interest of the investor. मैं हमेशा बोल रहा हूं, हम four lakh eighty six thousand crore manage कर रहे हैं, साढ़े चार लाख अस्सी हजार करोड़ जो हम मैनेज कर रहे हैं, सारा का सारा पैसा कस्टमर इंटरेस्ट में चल रहा है, including the NFOs that I have generated. हमारा, हमारी ब्रांड लगी हुई है वो एनएफओ के पीछे। कस्टमर जब आता है वो एनएफओ में, अगर एक कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होता है वो कभी नहीं इन्वेस्ट करता है आपके साथ। और हमको पता है 84% ऑफ आवर इन्वेस्टमेंट, नया पैसा जो हमारे पास आता है ना, उसमें से 84% एग्जिस्टिंग कस्टमर के पास से ही आता है, और वही कस्टमर हमको वापस पैसा देता है जिसने पहले पैसे बनाए।
हम्म।
अगर कस्टमर पैसा नहीं बनाता है तो वापस देता ही नहीं, right?
हम्म।
So it is very important for us that the NFO experience of the customer should be good whenever he comes into with ICICI Prudential. That is very important for us.
हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद निमेश। बहुत आपको विशेष देता हूं मैं कि ये जो आपने कहा फोर लाख एटी सिक्स थाउजेंड, अगली बार जब हम इंटरव्यू करें तो ये दस लाख करोड़ भी हो जाए, उससे भी ज्यादा हो जाए। और बहुत बहुत बधाई आपको और आपकी टीम को
तो, तो आप पांच साल तक मुझे नहीं बुलाने वाले। हाँ?
<laughs> <laughs> चलिए दस लाख नहीं तो पाँच लाख करोड़ पे तो बात कर ही लेंगे।
ठीक है सर,
और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप और आपकी टीम, आपको बहुत बहुत बधाई और जल्द आपसे फिर बात होगी। आपका कीमती समय निकालने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
thank you, thank you.